जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। जैसा कि फ्रेंड्स हमने अपने पहले वीडियो में, इसके जस्ट पहले वाले वीडियो में बेलेबल ऑफेंस की डिफिनीशन पर विधिवत चर्चा किए थे। आज अपने हम इस वीडियो में नॉन बेलेबल ऑफेंस पे बात करेंगे। जैसा कि बेलेबल ऑफेंस और नॉन बेलेबल ऑफेंस दोनों की परिभाषा धारा टू ए अर्थात टू क के अंतर्गत दिया गया है। बेलेबल ऑफेंस होता क्या है? तो जो जमानती अपराध था उसको हमने नेक्स्ट वीडियो में चर्चा किया था। जो अजमानती अपराध है तो अजमानती अपराध से तात्पर्य ऐसे अपराध से होता है जो जमानती अपराध नहीं होता, अर्थात यदि अपराध जमानती नहीं है तो वह अजमानती अपराध होगा। अर्थात वही जो हमने आपको बताया कि वे सभी अपराध जो जमानती अपराध नहीं होते हैं अजमानती अपराध के अंतर्गत आते हैं। जमानती अपराध की जो संहिता की धारा टू ए में परिभाषा दी गई है उससे यह स्पष्ट नहीं होता। संहिता में केवल यह बता दिया गया है कि जमानती अपराध वह अपराध है, अजमानती अपराध जो जमानती अपराध नहीं है। तो इससे यह स्पष्ट नहीं हो पाता है कि किस अपराध को हम अजमानती अपराध कहें। तो वही आगे हम और स्पष्ट करना चाहते हैं कि जमानती अपराध से भिन्न अजमानती अपराध कौन सा होगा। तो आइए देखते हैं आगे। अजमानती अपराध से संहिता की धारा टू ए में दी गई परिभाषा से यह स्पष्ट नहीं है कि वे कौन से अपराध हैं जो जमानती एवं अजमानती हैं। संहिता की प्रथम अनुसूची में आईपीसी के अधीन अपराधों को विशेष रूप से विशेष रूप में एवं अन्य विधियों के अधीन किए गए अपराधों को सामान्य रूप में बांटा गया है। जब आप सीआरपीसी की प्रथम शेड्यूल्स खोलेंगे तो उसमें आईपीसी के अंतर्गत जितने भी अपराध दिए गए हैं उन सब की एक सारणी दी गई है, जिनमें यह बताया गया है कि कौन सा अपराध जमानती है और कौन सा अजमानती है। इस जमानती और अजमानती अपराधों को जानने के लिए आपको सीआरपीसी की फर्स्ट शेड्यूल को देखना होगा। आइए नीचे देखते हैं। आईपीसी में वर्णित अपराध जमानती है या अजमानती, दंड प्रक्रिया संहिता की प्रथम अनुसूची के कॉलम नंबर पाँच के अनुसार विनियमित होता है। अर्थात जो सीआरपीसी के शेड्यूल फर्स्ट का कॉलम नंबर पाँच है, उस कॉलम में यदि आप देखेंगे तो वहाँ जमानती और अजमानती बताया गया है। उस कॉलम में दर्शाया गया है कि यह अपराध जमानती है कि अजमानती है। तो आपको जमानती और अजमानती अपराध जानने के लिए फर्स्ट शेड्यूल सीआरपीसी का कॉलम नंबर पाँच का अवलोकन करना पड़ेगा यह जानने के लिए।
आइए आगे देखते हैं। अन्य विधि में वर्णित अपराध जमानती है या अजमानती, यह आप कैसे जानेंगे? जैसे जो अदर लॉ है, क्योंकि अदर लॉ का सीआरपीसी में तो जिक्र रहेगा नहीं, तो अदर लॉ के बारे में आप कैसे जानेंगे कि वह अपराध जमानती है या अजमानती? तो वही बात आगे हम बता रहे हैं आपको कि जो अदर लॉ है, अन्य विधि में वर्णित अपराध है, वह जमानती है या अजमानती, इसका निर्धारण दो तरीके से किया जाता है। इसका निर्धारण दो तरीके से किया जाता है। कैसे? एक तो उसी उसी विधि में बता दिया गया रहेगा कि यह अपराध जमानती है या अजमानती। यदि उस विधि में यह नहीं बताया गया है कि वह अपराध जमानती है या अजमानती, तब एक जो नियम है, मोटा-मोटा नियम है कि यदि अपराध तीन वर्ष से कम या जुर्माने से दंडनीय है या जुर्माना तक कारावास दिया, जुर्माना की सज़ा दी जा सकती है, तो वह अपराध जो है जमानती होगा। और यदि तीन वर्ष या तीन वर्ष से अधिक का कारावास दिया जा सकता है तब वह अपराध अजमानती होगा। तो आइए वही आगे देखते हैं। इसमें दो तरीके से किया जाता है। यदि उस अन्य विधि में यह बता दिया गया है कि वह जमानती अपराध है तो उसी के अनुसार यदि उस जो स्पेशल लॉ है उसमें बताया गया है तो उसी के अकॉर्डिंग दंडित किया जाएगा, न कि अन्य विधि यानी सीआरपीसी के अनुसार दंडित नहीं किया जाएगा। उसके बाद परंतु जहां अन्य विधि अदर लॉ में यह नहीं उल्लेख किया गया है, अर्थात यह नहीं बताया गया है कि वह जमानती अपराध है, है या अजमानती, तो उसका निर्धारण सीआरपीसी की संहिता के प्रथम अनुसूची के अनुसार किया जाएगा। जो प्रथम अनुसूची में नियम बताया गया है, संहिता की प्रथम अनुसूची में लास्ट में नियम यह बताया गया है अन्य विधि के बारे में सेकंड शेड्यूल में कि जो अपराध तीन वर्ष से कम या जुर्माने से दंडनीय है वह अपराध जमानती होगा, और जो अपराध तीन वर्ष या तीन वर्ष से अधिक के कारावास से दंडनीय है वह अपराध अजमानती अपराध होगा। तो इस तरह से परिभाषा के खंड को देखकर आप यह नहीं बता सकते हैं या आप ये अवलोकन नहीं कर सकते हैं कि कौन सा अपराध जमानती होगा और कौन सा अपराध जमानती नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, हमने अपने इस वीडियो में जमानती अपराध के डिफिनीशन पर विधिवत बात किया, विधिवत इसको डिस्क्राइब किया और आपको पूरा समझाने का प्रयास किया। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं और हमारे वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching friends.